नमस्कार दोस्तों, मैं चंदन आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल Poetchandan पर। दोस्तों, पिछले एक साल में इस कोरोना महामारी की वजह से न जाने कितने हमारे अपनों ने अपनी जान गंवाई है। मैं अपने तहे दिल से उन सभी को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण समाचार लेकर आया हूं। 17 मई 2021 को हमारे रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह और हमारे स्वास्थ्य मंत्री श्री हर्षवर्धन जी ने एक दवा लॉन्च की है और इस दवा का नाम है 2-Deoxy-D-glucose। जी हाँ दोस्तों, ये दवा कोरोना की एंटी Drug कही जा रही है। जैसा कि आप लोग को पता है दोस्तों कि अभी तक कोरोना की कोई दवाई फिक्स रूप से नहीं थी। कोरोना होने पर या तो आप अपनी इम्यूनिटी पर भरोसा कर सकते थे या अगर मामला बढ़ जाता था तो आपको उन दवाओं का सेवन करना होता था जो कोरोना के लक्षणों को ख़त्म करती है, न कि रियल रूप से कोरोना को ख़त्म करती थी। ऐसे में दोस्तों, कई सारी ऐसी दवाएं भी हमें दी जाती थीं जो हमारी इम्यूनिटी को क्षति पहुंचाती थी, क्योंकि दोस्तों कोरोना का इलाज करना एक बड़ा ही टिपिकल और बड़ा ही जटिल कार्य हो गया है, क्योंकि ये बीमारी जिस तरीके से, ये वायरस जिस तरीके से अपना रूप बदलता है, जिस तरीके से अपने आप को म्यूटेंट करता है, इससे लड़ना बहुत ही पेचीदा काम हो गया है। लेकिन आप लोग को जान के खुशी होगी कि DRDO यानी हमारे defence research and development organisation ने और डॉक्टर रेड्डीज़ लैब ने मिलकर एक दवा बनाई है जिसे कहते हैं 2-deoxy-D-glucose, जिसे शॉर्ट फॉर्म में दोस्तों 2DG कहा जा रहा है। ये दवा कोरोना के खिलाफ, जैसा कि रिपोर्ट में आया है, 100% कारगर है दोस्तों। इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोरोना हो रहा है आपको और ये दवा का सेवन आप करते हैं तो आप मौत को पीछे छोड़कर दोबारा ज़िंदगी की तरफ लौट सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं इसी dava ke bare me आप लोगों को विस्तार से बताऊंगा। ये दवा किस मात्रा में लेनी है आपको, ये कैसे काम करेगी, दवा की कीमत क्या रहेगी, आदि सभी बातों की चर्चा मैं इस वीडियो में करूंगा। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखें और आप लोग को अगर पसंद आए, अच्छा लगे तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ दोस्तों इसे शेयर करना ना भूलें ताकि हम और ज़्यादा से ज़्यादा ज़िंदगियाँ बचा सकें। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये जो दवा बनी है ये उसके पैकेट का इमेज है। इस तरीके के पैकेट में आएगा ये और इस और इसका नाम है two deoxy D glucose oral powder two point three four gram. जैसा कि इसके नाम से ही आपको पता चल रहा है कि ये पाउडर है, कैप्सूल नहीं है या कोई इंजेक्शन नहीं है। ये ये एक पाउडर है जो कि इस तरीके के सैसे में आएगा। इसका सेवन करना बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि ये बता दूं कि ये एक जेनरिक मॉलिक्यूल दवा है। दवा दोस्तों जब आप लेते हैं तो ये आपके बॉडी के हर एक सेल में जाती है और क्योंकि देखिए कोरोना से संक्रमित सेल जो ज़्यादा ग्लूकोज और एनर्जी मांगते हैं, जो जहाँ भी आपके अंदर, आपकी बॉडी के अंदर जिस सेल में भी कोरोना फैल जाता है, वो जो बॉडी है, वो सेल है, वो ज़्यादा ग्लूकोज और एनर्जी मांगता है। अब ऐसे में ये दवा उन सेल्स में ज़्यादा जाती है जो वायरस से इन्फेक्टेड है, कोरोना को रिप्लिकेट नहीं करने देती। एनर्जी नहीं देगी तो वो रिप्लिकेट नहीं कर पाएगा। रिप्लिकेट का मतलब समझ रहे हैं कि अपनी संख्या को बढ़ाना, क्योंकि कोरोना आप लोग जानते हैं कि हमारे अंदर ही जाकर के ग्रो करता था, ठीक है, ग्रो करता है वो, तो वो अपनी संख्या को रिप्लिकेट नहीं कर पाता है और इस तरीके से जो ये कोविड पेशेंट है वो कोविड का शिकार नहीं बन पाता। दोस्तों ये सारी जानकारी जो मैं आप लोग को बता रहा हूँ ये doctor Sudhir Chandana additional director हैं I N M A S के, यानी institute of nuclear medicine and allied sciences के। और मैं इस दवा के बारे में आप लोग को एक बात बहुत महत्वपूर्ण बता दूं। देखिए DRDO जो है ये दोस्तों कोई भी चीज़ जल्दबाजी में नहीं करते हैं। DRDO बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था है और ये बहुत ही गहन अध्ययन और बहुत ही शोध करने के बाद जो बड़ा इफ़ेक्टिव होता है उसी चीज़ को ये बताते हैं या उसी चीज़ को ये डिक्लेयर करते हैं। अब इन्होंने डिक्लेयर कर दिया अपनी ओर से कि ये दवा हमने बनाई है, ये दवा डॉक्टर रेड्डीज़ के हेल्प से बनी है और इस दवा को आप ले सकते हैं। पहली बात मैं बता दूं दोस्तों कि ये जो दवा है ये मॉडरेट टू सीरियस क्लाइंटों के लिए है। यानी कि देखिए अगर आप नॉर्मली कोविड से इफ़ेक्टेड हैं तो जनरली तो आप सेम वही सब कुछ करेंगे जैसा पहले से करते आए हैं। सबसे पहले दोस्तों कि आप तो अपना ख्याल रखिए, ठीक है, मास्क लगाइए, डबल मास्क लगाइए, हाथों को बार बार धोते रहिए, साफ़ सफाई का ध्यान रखिए, भीड़ भाड़ से दूर रहिए, दो गज की दूरी बना के रखिए, बल्कि तीन गज की दूरी बनाइए, ज़्यादा बेहतर है आप लोगों के लिए। लेकिन अगर फिर भी भगवान न करें कोरोना हो जाता है तो पहले तो अपने आप को आइसोलेट करिए और अपने स्वास्थ्य पर पूरी तरीके से आप उसको मेजर करते रहिए, जो जो टूल्स बताए गए हैं उसके थ्रू। अगर मामला बिगड़ता है, अगर मामला बिगड़ जाता है दोस्तों, आपको हॉस्पिटल जाना पड़ता है, आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ जाती है, ऐसे में ये दवा आपको ऑक्सीजन की कमी आपको नहीं होने देगी। तो मैं सबसे पहले ये बता दूं कि ये दवा आप किस तरीके से लेंगे। देखिए, ये जो दवा है 2-Deoxy-D-glucose ओरल, ये दवा आप डॉक्टर की सलाह से ही ले सकते हैं। ऐसा आप दोस्तों बिल्कुल मत करिएगा कि ये दवा जब आ जाए तो आप ये सोचें कि चलो मैं खुद ही जाता हूँ बाज़ार और ये दवा ख़रीद करके खाता हूँ। ऐसा बिल्कुल मत करिएगा, ये डॉक्टर की सलाह से ही आपको दी जाएगी। और यकीन मानिए जब ये आएगी मार्केट में, और मैं बताने वाला हूँ कि ये कब तक आ जाएगी, ठीक है, आप इस वीडियो पे बने रहें। जब ये दवा आएगी दोस्तों तो जाहिर सी बात है कि डॉक्टर इसी को रिकमेंड करेंगे क्योंकि ये बहुत अच्छी दवा है। अब मैं इसके बारे में ये बता दूं कि इन्होंने किस तरीके से और कब शुरुआत की है इसके रिसर्च की। दोस्तों इस दवा का पहला जो फेज़ चला है वो अप्रैल 2020 में DRDO का CCMB, CCMB मैंने central for cellular and molecular biology lab के अंदर में, जो कि हमारे हैदराबाद तेलंगाना में है, ठीक है, वहाँ पर इसका ट्रायल शुरू हुआ था। वहाँ पर इसका ट्रायल शुरू हुआ। इस लैब परीक्षण के अच्छे नतीजे जब आए तो इनको क्लिनिकल ट्रायल की वो मंजूरी मिल गई है। मंजूरी आप लोग जानते ही हैं यहाँ पर कि drug controller general of India इस ट्रायल को मंजूर करता है, DCGI इसको मंजूरी देता है, तो वहाँ से मंजूरी मिली है। और मई से लेकर के अक्टूबर 2020 में क्लिनिकल ट्रायल का दूसरा चरण हुआ है, ठीक है, यहाँ पर दूसरा चरण हुआ है मई, मई से लेकर के अक्टूबर 2020 में। इसके बाद दोस्तों डॉक्टर रेड्डीज लैब के साथ क्लिनिकल ट्रायल, ट्रायल जो हुआ, और दोस्तों ये ट्रायल DRDO और डॉक्टर रेड्डीज लैब, जैसा कि पहले भी मैंने बताया था, इन दोनों ने मिलकर किया हुआ है, ठीक है। और ये दवा देखिए दोस्तों, जिन मरीजों को दी गई है उनकी कोरोना रिपोर्ट बहुत ही तेज़ी से और बड़ी अच्छी तरीके से वो रिकवर हुए हैं, उनकी रिपोर्ट बड़ी जल्दी निगेटिव आई है।
और सबसे मेन बात, जैसा कि मैंने बताया था कि ये जो है वो glucose का बदला हुआ रूप है, तो ये दवा जो है ये वायरस के को की ग्रोथ को, वायरस की ग्रोथ को रोकने में बहुत कारगर पाई गई है। जब वायरस की ग्रोथ ही नहीं होगी तो वो आपको ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं कर पाएगा, ज़्यादा आपको इन्फेक्टेड नहीं कर पाएगा। देखिए, अब तीसरा फेज जो होता है, फेज जब दो की सफलता हो गई, उसके बाद नवंबर 2020 में तीसरे फेज की शुरुआत हुई है इसकी, इसको मंजूरी मिली है। और यहाँ पर दिल्ली, यूपी, बंगाल, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु में इसका ट्रायल हुआ है, ठीक है। और कई सारे हॉस्पिटल्स में इसका ट्रायल हुआ, सोलह से लेकर के सत्ताईस हॉस्पिटल्स में, अलग-अलग हॉस्पिटल में इसका ट्रायल हुआ है दोस्तों। और कई सारे मरीज़ों पर इसका ट्रायल हुआ है और जितने भी मरीज़ों के ऊपर ट्रायल हुआ है, सारे मरीज़, देखिए यहाँ देख सकते हैं कि सत्ताईस कोविड अस्पतालों में दो सौ बीस मरीजों पर ट्रायल हुआ और जो जितने भी मरीजों पर इसका ट्रायल हुआ है हंड्रेड परसेंट इफिशियंसी के साथ वो ठीक हो गए। और जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि ये एक जेनरिक मॉलिक्यूल दवा है और glucose से मिलता जुलता है, इसलिए ये आपके बॉडी के हर एक सेल में चला जाता है, ख़ासतौर पे उन सेल में जाता है जहाँ पर कोरोना ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि दवा की जो सफलता है वो पैंसठ वर्ष से ऊपर के मरीजों में भी देखी। लोग सिक्सटी प्लस हैं तो वो भी इस दवा को ले करके और अपने आप को रिकवर कर सकते हैं। ये काफ़ी कारगर दवा है। और इसके बाद इस दवा को जो मंजूरी मिली है वो एक मई को मिल गई है। ठीक है। अब देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर आप लोग को बता रहा था कि ये जो कोरोना है, ये जो कोविड नाइन्टीन है, ये कोविड नाइन्टीन हमारी बॉडी में जाता है। बॉडी में जा कर के वो अपने आप को उसी जगह पर, जैसे हम फ़ोटो कॉपी कराते हैं ना, और एक एक कॉपी की हम सैकड़ों कॉपियाँ बना सकते हैं, फ़ोटो कॉपी उसकी निकाल सकते हैं, ठीक उसी तरीके से ये कोरोना भी, एक कोरोना अगर जाता था, ये हमारी बॉडी में उस, उस एंजाइम को या उस हमारे मैकेनिज्म को ढूंढता था जहाँ पर वो मैकेनिज्म हमारे बॉडी के लिए इस तरीके की चीज़ें करता है और उसके थ्रू वो अपनी संख्या को बढ़ा लेता था। ठीक है। और जब ये संख्या बढ़ जाती थी दोस्तों, तब वो हमारे ऊपर हमला करता था। यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि हम अभी तक कोरोना से कैसे लड़ रहे थे। देखिए दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन जैसे चिट्टी चिट्टी जैसे अपने आप को एकदम से बढ़ा लिया था, अपने डुप्लीकेट तैयार कर लिया था, ठीक उसी तरीके से कोरोना भी अपने आप का डुप्लीकेट तैयार कर लेता है। और हम कैसे उससे लड़ रहे थे अभी तक? जैसे मान लीजिए कि हमारे घर में कोई दुश्मन आ गया हो और हमारे पास कोई हथियार ना हो, तो हम क्या करेंगे, घर में पड़ा हुआ जो भी सामान रहेगा हम उसको उसके ऊपर फेंक फेंक के मारेंगे। ऐसे ही अभी तक ये दवाएं चल रही थी कि हर चीज़ का ट्रायल हो रहा था कि कौन सी दवा इफ़ेक्टिव है, कौन सी दवा इफ़ेक्टिव है, ठीक है। और उस तरीके से जो दवा इसमें कारगर हो गई उन दवाओं को रिकमेंड कर दिया गया कि ये दवाएं, ये दवाएं, ये दवाएं आप लीजिए इसमें, तो आप इससे बच जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद ऑक्सीजन सिलेंडर की ज़रूरत पड़ती थी, ऑक्सीजन मास्क की ज़रूरत पड़ती थी। फिर बहुत ही भाग्यशाली लोग, मैं उन सभी को बधाई देता हूँ जो हॉस्पिटल तक जा कर के ऑक्सीजन के, के ऊपर जा कर के भी वहाँ से लौट आए हैं। वो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही बढ़िया है। और दोस्तों, लेकिन इसका कोई देखिए पर्टिकुलर दवाई नहीं था, इसकी कोई पर्टिकुलर इलाज नहीं था। लेकिन अब इस दवा के आने के बाद ये दवा जब ये ली जाती है, और मैं ये बता दूं कि ये दवा लेनी कैसे है, जैसा कि मैं बता चुका हूं कि ये एक पाउडर में है, एक सेसे में है, तो आपको ये दवा दिन में दो बार लेनी है। एक सुबह खाली पेट पानी में घोल करके, बस आप उसका पैकेट फाड़िए, पानी में घोलिए और पानी में मिला करके उसे पी जाइए। जब आप उसे पानी में मिला करके पी जाएंगे तो ये आपकी बॉडी के अंदर जाएगा, आपके बॉडी के अंदर हर एक सेल में जाएगा, जहाँ पे कोरोना ने आपको इन्फेक्टेड किया हुआ है वहाँ पर जाएगा, और वहाँ पे जाने के बाद ये कोरोना की ग्रोथ को रोक देगा। कोरोना की ग्रोथ जब रोक देगा तो आप जल्दी से रिकवर होने लगेंगे, आपकी बॉडी जो आपका इम्यून सिस्टम है वो तेज़ी से वर्क करने लगेगा। क्योंकि हम यहाँ पे ही, हमारी बॉडी यहीं पर फेल हो जाती थी क्योंकि वो ग्रो बहुत तेज़ी से करता था और हमारी बॉडी उससे लड़ते लड़ते ही खुद इतनी कंफ्यूज हो जाती थी कि वो भी अपनी ही बॉडी को नुकसान करने लगती थी, ऊपर से कोरोना तो था ही नुकसान करने के लिए। तो ये दवा ऐसा करने से कोरोना को रोक देती है, ये दवा ऐसा करने से कोविड नाइन्टीन को रोक देती है, ठीक है। अब दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको यहाँ बताया कि कोरोना तो अपने आप को इतना ग्रो कर लेता है और इतना मजबूत है, वो तो पूरी तरीके से तैयार होकर के आया है ना हमें मारने के लिए। और हम क्या करते थे कि हम उससे उन चीज़ों से लड़ते थे जो भी हमारे घर में पड़ी हुई है, ठीक है। लेकिन अब इस दवा के आ जाने के बाद, यानी two D G, two deoxy D glucose के आ जाने के बाद हमारे पास भी एक मजबूत और सशक्त हथियार हो गया है इससे लड़ने के लिए।
यानी अगर आपको कोरोना हो जाता है तो आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इस दवा को सुबह और शाम खाली पेट, दोस्तों सुबह और शाम खाली पेट आपको ये दवा लेनी है। पानी में घोल करके बस पी जाइए, ठीक है। पानी में घोल करके पी लेंगे तो ये दवा आपको कोरोना से बचा लेगी। और ये दवा जब आपके अंदर जाएगी तो यहाँ पर इम्पैक्ट ये होगा कि इस दवा के जाते ही कोरोना आपकी बॉडी से बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों, अब मैं आपको कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य बता दूं। सबसे पहली बात तो ये कि ये कौन सी दवा है, ये है 2-Deoxy-D-glucose. और कितनी मात्रा में लेनी है दोस्तों, तो ये आपको डॉक्टर की सलाह पर ही मिलेगा, ठीक है। और ये काम कैसे करता है, तो सबसे सिंपल अगर मैं बताऊं आपको तो ये संक्रमित कोशिकाओं पर असर करता है और उन कोशिकाओं को ठीक करता है, रिपेयर करता है, कोरोना को वहाँ से भगाता है, कोरोना को फैलने नहीं देता। ये दवा की कीमत क्या होगी, सबसे बड़ी बात ये है। तो देखिए दोस्तों, इस दवा की कीमत जो अनुमानित है वो 500 से 600 रुपये के आसपास होनी है, लेकिन ये डॉक्टर रेड्डीज़ लैब इसको तय करेगी कि इसकी कीमत क्या होगी और ये कब तक आ जाएगा। ये दोस्तों बहुत ही जल्द, बहुत ही जल्द मार्केट में आने वाला है। ये समझ लीजिए कि जून या जुलाई तक ये मार्केट में आ जाएगी ये दवा। और हाँ दोस्तों, बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात ये है कि अगर आप ये सोच रहे हैं कि मुझे कोरोना नहीं हुआ है और मैं इस दवा को लेकर के अपनी इम्यूनिटी बढ़ाऊंगा, तो याद रखिए ये इम्यूनिटी बढ़ाने की दवा अभी, अभी जो रिपोर्ट आई है उसमें ये इम्यूनिटी बढ़ाने की दवा नहीं है, ये कोरोना को ख़त्म करने की दवा है, ठीक है। तो आपको अगर कोरोना नहीं है तो आप इस दवा का सेवन नहीं करें, इसको, इस दवा को लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। और हाँ, वैक्सीन लगवाएं, क्योंकि ये दवा जो है कोरोना, एंटी कोरोना Drug है। कोरोना होने के बाद और कोरोना हो जाने पर जब आप थोड़ा सीरियस कंडीशन में चले जाते हैं तब ये दवा लेनी है। इसलिए आप बिल्कुल भी ऐसा ना करें कि कोरोना से पहले लें या आप वैक्सीन ना लगवाएं, सोचें कि मैं ये दवा ले लूँगा, ऐसा नहीं है। आपको पूरी सावधानी रखनी है, वैक्सीन लगवानी है, ठीक है। और अगर भगवान न करें अगर कोरोना होता है और सीरियस कंडीशन में आप जाते हैं तो ये दवा आ जाने के बाद आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पर भी ये आपको प्रोटेक्ट करेगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि मेरी ये वीडियो आप लोगों को महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन देने, महत्वपूर्ण जानकारी देने में कामयाब रही होगी। और अगर पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।